उत्तरपदेश में रामपुर एक जिला है इस जिले की पिरसिद्धी पूरे भारत में है पिरसिद्धी की एक खास वज़े है जिले में बनने वाला रामपुरी चाकू रामपुर में बनने वाले चाकू भारत के अलग-अलग राज्यों में विक्री के लिए चाते हैं बॉलिवुट की कई फिल्मों में भी खल नायक अभिने की दोरान रामपुरिया चाकू का ही इस्तिमाल करते हैं इस वीच रामपुर विकास प्राधी करण ने शेहर में विलासपुर मार्ग पर एक चोहराय बनाया है इस चोहराय पर दुनिया का सबसे बड़ा चाकू स्थापित किया गया है जो की 20 फीट लंबा है चाकू को पीतल और स्टील की मिश्रिधातू से बनाय गया है जिस चोहराय पर चाकू को स्थापित किया गया है उसे चाकू चोहराय कहा जा रहा है चाकू चोहराय के अनावरण पर सांसत घंशाम सिंग लोदी और विधायक आकार शकसेना भी मौजूद थे साथे मंडला एक्ट आजन्य कुमार सिंग और जिलादिकारी रविंद्र कुमार मांदर भी उपस्तित रहे आजन्य कुमार सिंग ने कहा कि रामपुरिया चाकू की जब भी बात होती थी तो लोग इससे डर के रूप में देखते थे लेकिन इसे अब शिल्प रूप दिया गया है प्रदेश इस तर पर चाकू उद्योग को और कैसे बढ़ावा दिया जाए इस पर विचार किया जा रहा है इस उद्योग से हजारों शिर्मिक जुड़े हैं लाइसेंस से छूट और जी अच्ची के दाइरे से बाहर रखने पर भी विचार किया जा रहा है चाकू जो रहा आज बनाया गया है इसकी बुन्याद काफी पहले रखी थी जब यहां पर रामपुर विचास ताधिजान की बैठक के समय और अफशान ने इसका इसका प्रोपोजल लगा था और आज वो साकार रूप में हमारे सामने है मैं इसके लिए अफशान को भी और जिलादिकारी रामपुर को खास तोर पर कि उन्होंने एक मूर्थ रूप दिया एक स्वप्न को एक पहचान उसको मैं विशेश रूप से बढ़ाई दूँगा और रामपुर विकास पाधिकरान की पूरी टीम को अपनी तरफ से बढ़ाई देना चाहता हूँ इस दौरान विधाय काकाश अकसेना ने कहा कि उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री योगी आदितनात के नित्रतु में तरक्की की राह पर है सरकार प्रदेश के विकास को लेकर ततपर है और उन्होंने कहा कि चाकू का इस्तिमाल हमेशा अच्छे कामों में किया जाना चाहिए जो पेड हमारे कमिशनर साब ने रामपुर में रहते हुए लगाया था वो आज रामपुर के जिलादिकारी मौदय ने उस सपने को साकार किया आप सभी को पता है जो रामपुरी चाकू जो एक डर का प्रतीक हुआ करता था अगर आप कोई भी पिक्चर पहले की उठा के देखेंगे तो सब में एक डर की तरीके से रामपुर के चाकू का नाम लिया जाता हुए लेकिन सरकार ने इस डर के चाकू को शिल्प में बदलने का काम किया यह आप सब लोग जाने आपको बता दे कि चाकू चोहराय पर चारो तरफ लाइटे लगाई गई है वहीं शाम के बक्त बैठने के लिए बैंच भी लगाई गई है सोशल मेडिया पर कई लोग इसे दुनिया का सबसे बड़ा चाकू बता रहे है इस चोहराय को बनाने में बावल लाक रुपे से अधिक की लागत आई है